हेलो दोस्तों, makemyssc चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग जुड़े हैं reasoning के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के लिए। इस टॉपिक का नाम है नंबर एनालॉजी या फिर संख्या सादृश्यता। संख्या सादृश्यता का आज पार्ट थ्री है। इससे पहले हमने संख्या सादृश्यता पर दो वीडियोस बनाई है, जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहां से जाकर आप पुराने वीडियोस को देख सकते हैं। संख्या सादृश्यता से पहले हमने dice, find missing number, number series, order and ranking तथा मैथमेटिकल reasoning डिस्कस किया है। तो यदि आपने पुरानी वीडियोस नहीं देखी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, वहां से जाकर आप पुरानी वीडियोस को देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं नंबर एनालॉजी के कुछ क्वेश्चंस। आपके सामने क्वेश्चन नंबर तेरह है। इससे पहले हमने क्वेश्चन नंबर बारह तक किया है। तो बताइए इस क्वेश्चन का सोल्यूशन कैसे होगा। ये जो है क्वेश्चन आपका पूछा गया है SSC CG, SSC cpo SI के एग्जाम में पाँच जुलाई दो हज़ार सत्रह सेकंड पाली में ये क्वेश्चन पूछा गया। तो बताइए कैसे इस प्रकार के क्वेश्चन की अप्रोच करेंगे और कैसे इस प्रकार के क्वेश्चंस को हम सॉल्व करेंगे। तो आपके सामने दिया गया क्वेश्चन नंबर तेरह। तो यहाँ देखिए एनालॉजी कहता है कि पहले ये एक वाला पैटर्न आपका सेम रहेगा और उसी पैटर्न से फॉलो करते हुए यहाँ एक दूसरा पार्ट सेकेंड आएगा, ठीक है। तो यहाँ जो पार्ट वन में है उसी पैटर्न को फॉलो करते हुए पार्ट टू में कुछ संख्याएं आएंगी। तो बताइए यहाँ मान क्या होगा। तो यहाँ देखिए आपका दिया गया छः, उसके बाद से आया है दो सौ पंद्रह, छः के बाद आपके बाद दो सौ पंद्रह आ गया। लेकिन एक बात बताइए, हमारे यदि आपका छः के बाद आपका दो सौ सोलह आया होता तो आपकी अप्रोच क्या होती, तो आप छः का क्यूब कर देते और आपके पास दो सौ सोलह आ जाता। लेकिन यहाँ किया क्या गया है, छः का क्यूब तो किया ही गया है, लेकिन सिर्फ माइनस वन ही किया गया है और अब हमारा मान आ गया है दो सौ पंद्रह। मतलब पैटर्न इसी क्रम में हम आगे बढ़ाएंगे और पार्ट सेकंड में भी इसी क्रम में ही कुछ होना चाहिए। तो बताइए यहाँ मान क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ देखिए, तो अब हम पहले तो आठ का क्यूब करेंगे, उसके बाद से हम इसमें से माइनस वन करेंगे। तो अब हमारा बताइए मान क्या होगा। तो आठ अठाई चौंसठ और चौंसठ अट्ठे कितना आपका होता है, तो पाँच सौ बारह होता है आपका। जब पाँच सौ बारह होता है तो पाँच सौ बारह में से माइनस वन कर दीजिए, पाँच सौ ग्यारह आपका आ जाएगा और वो आपका करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन संख्या बी। ऑप्शन संख्या बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। कैसे किया हमने ये एक बार फिर से देखते हैं। तो यहाँ आपका छः है, छः के बाद दो सौ पंद्रह गया, तो छः का क्यूब होता है आपका दो सौ सोलह, उसमें से हमने माइनस वन कर दिया, हमारा मान दो सौ पंद्रह आ गया। तो इसी पैटर्न में हम ये पार्ट टू भी आगे बढ़ाएंगे और यहाँ देखिए आठ का क्यूब करते हैं तो हमारा मान कितना आ जाता है, तो पाँच सौ बारह माइनस वन कर देंगे तो हमारा मान पाँच सौ ग्यारह आ जाएगा। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन संख्या बी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं आज के अगले प्रश्न की तरफ। आपके सामने एक क्वेश्चन दिया गया है, क्वेश्चन नंबर चौदह, सेम पैटर्न का क्वेश्चन है। SSC cpo के क्वेश्चन, एसआई के कुछ परीक्षा में पूछा गया क्वेश्चन छह जुलाई दो हज़ार सत्रह फर्स्ट पाली में जो एग्जाम हुए थे उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो बताइए इसकी अप्रोच क्या होगी और कैसे इस प्रकार के सवालों को हम सॉल्व करेंगे। तो यहाँ देखिए, यहाँ आपका अड़तालीस है और अड़तालीस के बाद आपका दो सौ सोलह गया है। मान अचानक बहुत ज़्यादा बढ़ा है, मतलब यदि प्लस करके बढ़ा होता तो मान आसपास बढ़ते, मैक्सिमम पचास साठ सत्तर प्लस होता, लेकिन मान यहाँ आपका पचास से भी कम है, उसके बाद से मान आपका यहाँ दो सौ सोलह हो गया। मतलब मान कुछ गुणा करके ही बढ़ा है और कितना गुणा करके बढ़ा है ये ही हमें ज्ञात करना पड़ेगा। कैसे, तो यहाँ देखिए, आपके सामने 216 है, उसमें आप 48 से भाग दे दीजिए तो हमें मालूम चल जाएगा कि हमें यहाँ क्या हुआ है। लेकिन एक बात देखिए, छः गुणे छः गुणे छः, छः के छत्तीस, छः के एक सौ सोलह आपका होता है। तो भाग हम सिंपली ऐसे देंगे कि यहाँ आठ गुणे छः आपका हो जाएगा, तो यहाँ एक छः से एक छः काट दीजिए, तो अब यहाँ आपका मान कितना आ जाता है, तो यहाँ आपका मान दो तिया छः, दो चौके आठ, दो दूनी चार, दो तिया छः, नौ बटे आपका मान कितना आ जाता है, तो नौ बटे दो आपका मान यहाँ आ जाएगा। ठीक है, नौ बटे दो मतलब चार दशमलव पाँच आपका मान आ जा रहा है। अड़तालीस में यदि हम चार दशमलव पाँच से गुणा करते हैं तो हमारा मान 216 आ जाता है। मतलब इसी सीरीज में ये जो पार्ट सेकेंड है हो सकता है आगे बढ़ा हो, तो क्या देखेंगे इस सीरीज में आगे बढ़ रहा है, तो यहाँ आप चौंसठ में पहले चार दशमलव पाँच से गुणा करके देख लेंगे कि चौंसठ में चार दशमलव पाँच से चौंसठ में चार दशमलव पाँच से गुणा करने पर क्या मान आ रहा है, जो कोई यहाँ ऑप्शन में हमें दिखे। तो पहले हम चौंसठ में चार दशमलव पाँच से गुणा करते हैं, तो जब हम चौंसठ में चार दशमलव पाँच से गुणा करते हैं तो या फिर चौदह चार दशमलव पाँच से गुणा करने से बढ़िया यहाँ आप नौ बटे दो से गुणा कर लीजिए, यहाँ आपका कितना आ जाएगा, यहाँ आपका बत्तीस आ जाएगा। अब आप गुणा करेंगे तो आपका मान दो सौ अट्ठासी आना चाहिए। तो कहीं हमें ऑप्शन में दिख रहा है दो सौ अट्ठासी, तो दो सौ अट्ठासी हमें ऑप्शन में दिख रहा होगा ऑप्शन संख्या ए में, और यही इस क्वेश्चन नंबर चौदह का करेक्ट आंसर भी होगा। ठीक है, SSC cpo के एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन, कैसे हमने इस पैटर्न को ज्ञात किया कि यहाँ गुणा हुआ है या भाग हुआ। तो देखिए यहाँ देखिए मान यहाँ से अचानक बहुत जल्दी बढ़ गया, अड़तालीस के बाद सीधा दो सौ सोलह हो गया। जब दो सौ सोलह हुआ है मतलब मान अचानक बहुत ज़्यादा बढ़ा है, तो इसका मतलब हम गुणा करेंगे। थोड़ा सा बढ़ा हुआ होता तो हम प्लस करते, थोड़ा सा कम हुआ होता तो माइनस करते, यदि बहुत ज़्यादा कम हो गया तो हम क्या करेंगे, भाग करेंगे। ठीक है, ये इसका पैटर्न कहता है। तो यहाँ देखिए आपको क्या दिया गया है, अड़तालीस, तो अड़तालीस में आपने चार दशमलव पाँच से गुणा किया और चौंसठ में जब आप चार दशमलव पाँच से गुणा करते हैं तो आपका मान कितना आता है, तो आपका मान आता है दो सौ अट्ठासी। दो सौ अट्ठासी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं आज के अगले प्रश्न की तरफ। क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपके सामने है, बताइए कैसे करेंगे इस क्वेश्चन का सोल्यूशन। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह का सोल्यूशन कैसे करेंगे। ssc के जो आपका cpo का एग्जाम हुआ था, SSC cpo एसआई के एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन छह जुलाई दो हज़ार सत्रह फर्स्ट पाली में जो एग्जाम हुए थे उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो बताइए कैसे इस प्रकार के क्वेश्चन की हम अप्रोच लेंगे। क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपके सामने है, सोल्यूशन कैसे करेंगे बताइए आप। तो यहाँ देखिए हमें मान दिया क्या गया है, तो यहाँ आपको देखिए पहले छत्तीस दिया गया है, उसके बाद से सत्ताईस दिया गया है, पहले छः दिया गया है, उसके बाद से सत्ताईस दिया गया है। तो छत्तीस को तो हम छः का स्क्वायर लिख सकते हैं, लेकिन यहाँ देखिए सत्ताईस किसी का स्क्वायर नहीं हो सकता, सत्ताईस तो आपका तीन का क्यूब है, तीन त्रिक नौ त्रि सत्ताईस। लेकिन इन दोनों में समानता क्या है, इन, इन दोनों को हम कैसे एक दूसरे के समान प्रदर्शित करेंगे। तो यहाँ देखिए यदि हम यहाँ छः का स्क्वायर कर रहे हैं और यही मान आपका कितने का आ रहा है, तीन का क्यूब करने पर अगला वाला मान आ रहा है आपका यहाँ सत्ताईस, लेकिन यहाँ तो आपका छत्तीस आ जा रहा है छः का स्क्वायर करने पर। यदि इसी स्क्वायर को हम बाई टू में ले जा लेते हैं तो हमारा मान यहाँ कितना आ जाएगा, तीन आ जाता है, और इसी तीन का हम क्यूब करते हैं तो हमारा मान सत्ताईस आ जा रहा है। मतलब इस सीरीज में हम आगे बढ़ सकते हैं और ये जो हमारा मान है ऐसा हो सकता है। कैसे कि यहाँ आप इसका वर्गमूल निकालेंगे, आपका मान आ गया छः, और जब हम बाई टू करते हैं तो हमारा मान आ जाता है तीन, और इसी तीन का हम क्यूब कर देंगे तो हमारा मान सत्ताईस आ जाता है। ठीक है, तो इसी क्रम में इस वाली संख्या में भी आगे बढ़ेंगे तो इसका आपका चौदह आएगा, कितना होता है इसका वर्गमूल चौदह आ गया। अब चौदह बाई टू करेंगे, चौदह बाई टू करने के बाद हमारा मान कितना आता है सात, और सात का क्यूब करने पर हमारा मान आता है तीन सौ तैंतालीस। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा तीन सौ तैंतालीस, ऑप्शन संख्या डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा तीन सौ तैंतालीस। ठीक है, तो यहाँ इस सवाल को हमने कैसे किया, तो यहाँ देखिए आपका छत्तीस था, तो छत्तीस का हमने जो वर्गमूल निकाला तो हमारा मान यहाँ कितना आ गया छः, और छः का बाई टू किया और तो हमारा मान यहाँ कितना आ गया, जब हम बाई टू करेंगे तो हमारा मान यहाँ आ गया था तीन, अब तीन का हम क्यूब कर दिए तो हमारा यहाँ सत्ताईस आ गया। ठीक है, अब एक सौ छियानवे का जब हमने वर्गमूल निकाला तो हमारा मान आया चौदह, चौदह का बाई टू करेंगे तो हमारा मान आएगा सात, और सात का क्यूब करेंगे तो हमारा मान आएगा सात सते उनचास सते तीन सौ तैंतालीस। S S C S B I जो आपका ssc का cpo का एग्जाम हुआ था एस आई का छः जुलाई 2017 को, उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं आज के अगले प्रश्न की तरफ। क्वेश्चन नंबर सोलह आपके सामने है, बताइए कैसे इस क्वेश्चन की हम अप्रोच लेंगे और इस क्वेश्चन का सोल्यूशन क्या होगा। ये आपका क्वेश्चन पूछा गया था SSC online multitasking exam tier one सोलह सितंबर 2017 फर्स्ट पाली में ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो कैसे इसकी अप्रोच लेंगे, तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन की अप्रोच हम कैसे लेंगे। तो यहाँ आपको फर्स्ट पार्ट में एक कॉन्सेप्ट दिया गया है, उसी के हिसाब से सेकंड पार्ट में ये जो क्वेश्चन मार्क है वहाँ क्या संख्या होगी ये हमें ज्ञात करना है। और कैसे ज्ञात करेंगे, तो यहाँ देखिए हम इसे कैसे ज्ञात करेंगे। यहाँ आपका तेरह है, तेरह के बाद आपका मान सत्ताईस आ गया, तो तेरह के बाद सत्ताईस कैसे कैसे आ सकता है, एक बात हम यहाँ ध्यान रखेंगे, तेरह के बाद मान अचानक बहुत अधिक हो सकता है, तो लेकिन एक और मान हो सकता है कि यहाँ तेरह में आप तेरह प्लस जोड़ दे तो आपका मान कितना आ गया छब्बीस आ गया। तो यदि आप चौदह भी जोड़ देते हैं तो आपका मान कितना आ सकता है, तो आपका मान सत्ताईस आ सकता है। मतलब संख्याएं इतना भी बड़ी नहीं है कि हमें प्लस करके मान ना आ सके। यदि हम तेरह में प्लस चौदह करते हैं तो हमारा मान सत्ताईस आ जाता है। तो क्या संख्या इस क्रम में आगे बढ़ रही है या फिर नहीं बढ़ रही है, तो यहाँ यदि हम बत्तीस प्लस करते हैं तो क्या हमारा मान वहाँ आ जाता है। तो यहाँ देखिए दो एक तीन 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 छः और तिरसठ हमें ऑप्शन में दिख रहा भी रहा है, तो तिरसठ हमें ऑप्शन में कहाँ दिख रहा है, तो हमें ऑप्शन संख्या ए में दिख रहा है। कैसे, तो यहाँ देखिए यहाँ प्रश्न ये भी कह सकता है कि यहाँ जो आपका एक पर्टिकुलर मान है कहाँ, तो यहाँ देखिए तेरह है, उससे एक संख्या प्लस वन करके उसमें और उसी में जोड़ दीजिए, एक संख्या बढ़ाकर उसी में जोड़ दीजिए, तो तेरह है आपका, हमने एक संख्या बढ़ाकर उसमें जोड़ दिया तो हमारा मान कितना आ गया, सत्ताईस आ गया। इकतीस है हमारे पास, एक संख्या बढ़ाकर उसी में जोड़ दिया तो हमारा मान कितना आ गया हमारे पास, तो तिरसठ आ गया। तो ये पैटर्न भी यहाँ कार्य करता है, ऑप्शन संख्या ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। या फिर एक तरीके से और हम इसे कर सकते हैं, यहाँ देखिए तेरह दूनी छब्बीस, ठीक है, प्लस वन आपका हो जाता है तो सत्ताईस मान आपका आ गया। एक और पैटर्न यहाँ हो सकता है कि इकतीस दूनी आपका मान कितना आ गया, तो इकतीस दूनी बासठ प्लस वन करेंगे तो आपका मान तिरसठ आएगा। पैटर्न वही है, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर ऑप्शन संख्या ए ही होगा, ऑप्शन संख्या ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। ये क्वेश्चन आपका पूछा गया था SSC MTS के एग्जाम में टायर वन में 16 सितंबर 2017 फर्स्ट पाली में जितने भी एग्जाम हुए थे उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं आज के अगले प्रश्न की तरफ। क्वेश्चन नंबर सत्रह आपके सामने है। ये क्वेश्चन भी आपका SSC MTS के एग्जाम में पूछा गया है, टायर वन का एग्जाम उनतीस उन्नीस सितंबर 2017 फर्स्ट पाली में जितने भी एग्जाम हुए थे उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो बताइए इस क्वेश्चन की अप्रोच हम कैसे लेंगे और कैसे इस प्रकार के सवालों को हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो यहाँ देखिए कैसे हम सॉल्व करेंगे। यहाँ आपका देखिए मान कैसे बढ़ रहा है, यहाँ आपका 145 है, 145 है और उसके बाद सीधा 10 आ गया है, मतलब संख्या अचानक से बहुत कम हो गई। इसका मतलब क्या यहाँ भाग देंगे तो ये भी कंफर्म नहीं है, यहाँ यदि कुछ भी से हम भाग देंगे तो हमारा मान 10 नहीं आ सकता, क्योंकि इसके लास्ट में 5 है, 10 आने के लिए लास्ट में 0 जरूरी है, ठीक है। तो 10 तो हमारा मान आ नहीं सकता। तो अब हम क्या करेंगे, इसके जोड़ने से क्या हमारा मान कोई क्रम बन सकता है। तो यहाँ देखिए कुछ भी अगर जो प्लस माइनस इसमें करते हैं तो प्लस माइनस करने से 10 तो बनने वाला है नहीं। तो यहाँ एक क्रम हमें यहाँ दिख रहा होगा, चार प्लस एक पाँच और पाँच प्लस पाँच यहाँ दस, इस प्रकार इन किस अंकों को जोड़ने पर हमारा मान दस आ सकता है। और इसी सीरीज में हम यहाँ आगे बढ़कर देख लेते हैं क्या हमारा मान इस क्रम में आ रहा है कहीं ऑप्शन में। तो ऑप्शन में मान छोटे छोटे ही दिए गए हैं, मतलब इस जो आपको दिया गया है कॉन्सेप्ट इसे हम सेटिस्फाई कर सकते हैं। कैसे, यहाँ देखिए चार तीन आपका कितना हो गया, तो चार तीन सात हो गया, और साथ में आप जब दो प्लस करते हैं तो आपका मान नौ हो गया। मतलब इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर ऑप्शन संख्या बी होगा, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर नौ होगा। ये आपका क्वेश्चन पूछा गया था SSC MTS के एग्जाम में, टायर वन में जो एग्जाम हुए थे उन्नीस सितंबर 2017 को, उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। सिंपल सवाल है, आपको क्या करना है, 145 आपको दिया गया है तो इसके अंकों का योग जोड़ दीजिए और सामने आपकी संख्या यही दी गई है, ठीक है। अब आपको कितना दिया गया है, 243, आप इसके अंकों का योग जोड़ दीजिए, सामने वही संख्या दी गई और सामने संख्या दी क्या गई है, चार दो छः और छः तीन नौ, ऑप्शन संख्या बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठारह की तरफ। आपके सामने दिया गया है क्वेश्चन नंबर अठारह, बताइए इसकी अप्रोच क्या होगी। ये क्वेश्चन भी आपका SSC ऑनलाइन मल्टीटास्किंग परीक्षा जो हुआ था टायर वन का 20 सितंबर 2017 फर्स्ट पाली में ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो बताइए इसकी अप्रोच क्या होगी और कैसे इस प्रकार के सवालों को हम सॉल्व करेंगे।
आज का अंतिम क्वेश्चन बताइए कैसे सॉल्व करेंगे इसे। तो यहाँ देखिए आपका मान किस क्रम में पहले आगे बढ़ रहा है ये हम देखेंगे। तो यहाँ देखिए आपका तेईस था, तेईस से मान आपका पच्चीस हो गया, मतलब एक यहाँ मान आपको दिख रहा होगा कि हम प्लस टू यहाँ हो सकते हैं, ठीक है। तो क्या केवल प्लस टू होने से हमारा काम चल सकता है? तो यहाँ आपका छत्तीस है, तो छत्तीस में प्लस टू करके एक बार देख लीजिए आपका मान अड़तीस, लेकिन हमें ऑप्शन में कहीं भी अड़तीस दिखाई नहीं दे रहा है। यदि ऑप्शन में हमें अड़तीस दिखाई दे रहा होता तो ये हमारा मान हो सकता था, लेकिन हमें ऑप्शन में कहीं भी अड़तीस दिखाई नहीं दे रहा। तो अब हम क्या करेंगे, तो यहाँ देखिए तेईस, यहाँ दो और तीन दिया गया है। यदि पुराना वाला क्रम लेते हैं, इन दोनों को प्लस कर देते हैं तो हमारा मान कितना आ गया, पाँच, हमारा मान पाँच आ गया, और पाँच का स्क्वायर कर देने पर हमारा पच्चीस यहाँ से मिल सकता है, ठीक है। तो अब यहाँ एक और पैटर्न हम यहाँ देख लेते हैं, क्या संख्या इसी क्रम में बढ़ रही है आगे। तो यहाँ देखिए जो पार्ट सेकेंड में जब हम आते हैं तो यहाँ आपके सामने दिया कितना गया, छत्तीस, छः प्लस तीन हमने किया, हमारा मान आ गया नौ, और नौ का स्क्वायर कर दीजिए, यहाँ इक्यासी आना चाहिए। यहाँ आपका कितना आना चाहिए, तो यहाँ इक्यासी आना चाहिए। बताइए क्या ऑप्शन में क्या इक्यासी दिख रहा है? तो जी हाँ बिल्कुल, हमें ऑप्शन संख्या बी में इक्यासी दिख रहा है और यही इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर भी होगा, ऑप्शन संख्या बी, ठीक है। कैसे किया हमने, यहाँ देखिए कुछ भी नहीं है, यहाँ आपको जब तेईस दिया गया है तो एक बात आप एनालॉजी में ध्यान रखेंगे कि हम इसके अंकों को भी जोड़कर हम आगे देखेंगे कि क्या कोई मान इससे बन सकते हैं, क्योंकि देखिए पच्चीस एक संख्या का स्क्वायर है और इससे पाँच का स्क्वायर है, तो पाँच यदि हम खोजते हैं, पहले हम पाँच खोजेंगे, पाँच हमें कहाँ कहाँ से मिल सकता है, तो दो प्लस तीन करने से हमें पाँच मिल सकता है, तो दो प्लस तीन हमने किया हमारा पाँच आया, और पाँच का स्क्वायर कर दिया तो हमारा मान पच्चीस आ गया। छः तीन हमने प्लस किया तो हमारा नौ आ गया, और नौ का स्क्वायर कर दिया तो हमारा मान इक्यासी आ गया। ऑप्शन संख्या बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। ये क्वेश्चन आपका पूछा गया था SSC MTS की एग्जाम में दो हज़ार सत्रह में, ठीक है। तो चलिए आज का सेशन यहीं पर समाप्त करते हैं। यदि ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें तथा इसी प्रकार reasoning से संबंधित अन्य इंपॉर्टेंट सेशन के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। धन्यवाद।